Hello friends, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब मज़े में होंगे। आप सबको मेरा प्यार भरा नमस्ते। आप सबकी फैमिली भी सकुशल होगी, I hope so. हम आ गए हैं हमारे गांव के बाहर की सीम में, जहां पर रबारी समुदाय के लोग गायों का डेरा डालकर बैठे हैं। हम कर रहे थे गायों का इंतजार। बच्चे को आप देख सकते हैं, बच्चे की इंतजारी अब खत्म हो रही है। बच्चों के साथ साथ हमारी भी इंतजारी अब खत्म हो रही है। गायें आ गई हैं और देखिए गायें इतनी समझदार हैं कि उन्हें अपना अपना ठिकाना बताने की ज़रूरत नहीं होती। गायें खुद ब खुद अपनी जगह चली जाएंगी। आप देखिए, उनकी गाय
ये पेला बनाओ वासु
यहाँ चली जाएगी और इनकी गाय यहाँ पर आ जाएगी। वो बोल रहे हैं मुझे बच्चों का बना, पर बच्चों का मैंने पहले ही शूट कर लिया है। वो अभी चारा लेकर आई हैं, इसलिए उन्हें पता नहीं है। देखिए गायें अपने बाड़े में आ रही है। उस ओर की गाय उस ओर जा रही है और इस ओर की इस ओर आएंगी। उन्हें अलग अलग नहीं करना पड़ता है, ये रोज के आदी हो चुके होते हैं, इसीलिए अपनी अपनी जगह पर चले जाते हैं। और अब हम करते हैं उनसे थोड़ी बातचीत। आप हिंदी समझेगी कि गुजराती समझेगी?
हमें
हाँ, हमें क्या समझते हो, हिंदी समझते हो कि गुजराती समझते हो?
तो તમે ક્યાં જવો?
थोड़ा नेम क्या है?
માર નામ વનકી.
मनकी है।
हाँ
और थोड़ा घर वाला नाम क्या है?
नारायण जी।
नारायण जी। कतरी गाय है थोड़ पास?
40 गए
40 गाय है। बस ये कतरा है?
12
अरे बाहर गाय दूधनी है। तो गाय रही जात को, ये गाय बड़े बड़े सिंग वाली गाय, गाय कौन सी जात है?
देसी गई
देसी गाय है। पर सिरोही के क्या है?
सिरोही।
नारी, नारी की जात के है। हाँ हाँ
आई फुटाई पासे पासे।
हाँ हाँ, नारी जात री गाय है।
हाँ
और थोर पास बदी हदे थईन कतरी गाय है?
बधी થાય એ हो ऊपर 120 गई बधी
हाँ हो 120 गाय। और खागड़ पहड़े तो नहीं थोड़े
हमड़े साए।
हाँ, उनके पास पहले नंदी महाराज नहीं थे। इस साल मैंने देखा ही नहीं, बस 2-3 दिन से ही मैंने मार्क किया है। उनके पास एक नंदी महाराज है जो कि बहुत ही शानदार है। मैं उस ओर आपको जाकर दिखाऊंगी। पहले इन गायों की हम मिल्किंग देख लेंगे।
हाँ आइए टीलू आइए एड़े भेड़े बेला ना जोड़े।
और एक गाय आ गई है इस ओर से, तो हाँ उनकी बाट खाने के लिए आ गई है।
आ सर खोड़ खावा आई गया तो
मैं उनकी बाट भी आपको दिखा देती हूँ कि वो बाट में क्या खिलाते हैं। चलिए मेरे पास देखिए, ये देखिए, ये गायों की बाट है जो भिगो कर रखते हैं वो लोग। और ये रेडीमेड वाली बाट है। देखिए मैं दिखाती हूँ आपको, ये वाली बाट होती है, ये वाली देखिए इसमें नहीं दिखाई दे रही, इसमें देखते हैं। हाँ, ये वाली बाट होती है, ये वाला मिक्स फ्लोर होता है। ये गेहूं होता है, बाजरा होता है, मक्का होता है, गवार फली होती है, सब कुछ होता है। और ये बाजार से रेडीमेड लाते हैं, तो इसको भिगोकर इसमें वो गायों की बाट तैयार कर देते हैं और गायों को देते हैं। और बाट भी आप देखिए कम नहीं है, बहुत ही ज़्यादा बाट है। वो रख कर इसकी मिल्किंग वो लोग करते हैं। तो हम देखते हैं उनकी लाइव मिल्किंग। तो चलिए मेरे साथ। हम आ गए हैं दूसरे बाड़े के पास। आपको हम नंदी महाराज दिखाते हैं। वो वाले देखिए इतने डरावने हैं। और अभी हम उनके पास नहीं जाएंगे ज़्यादा क्योंकि वो थोड़े अग्रेसिव है और तो हम उनके पास नहीं जाएंगे, पर हम आपको दिखाएंगे। ये कांकरेज नस्ल के नंदी है। और ये गायें जो आप देख रहे हैं वो न्यारी जाति की है, न्यारी जाति की गायें हैं और बिल्कुल ही अलग, अपने आप में न्यारी है। सींग बेशक बहुत बड़े हैं पर स्वभाव बहुत शांत है। वो कांकरेज की थोड़ा तरह अग्रेसिव बिल्कुल भी नहीं है। और इनकी कदकाठी थोड़ी कमज़ोर है। और ये ऐसी गायें हैं ना कि आप उसके बोलेंगे कि पर्वत पे भी चढ़ जाओ तो ये पर्वत पे भी चढ़ जाएंगी। इतनी मजबूत कद काठी की ये गायें होती हैं। और इनके सींग सिर्फ शो ऑफ करने के लिए होते हैं, बाकी डरावने बिल्कुल भी नहीं होते। इस हिस्से में इनकी गायें थोड़ी ज़्यादा है। तो जब हम उनकी मिल्किंग होगी तब तक करते हैं उनसे थोड़ी बातचीत। चलिए चलते हैं हम उनके पास। फ्रेंड्स, हम आ गए उनके बाड़े के बीच, उनके साथ देखते हैं ये लोग मिल्किंग कैसे करते हैं। और मुझे थोड़ा डर लग रहा था, इसलिए मैंने उठा लिया है ये वाला लठ और लठ के साथ चल दिए उनके साथ। देखते हैं ये लोग कैसे मिल्किंग करते हैं। देखिए ये सब, देखिए ऐसे ये ना सबसे पहले ये रस्सी ले रहे हैं, रस्सी को गाय के पैरों को बांधने के लिए। अब जैसे ही वो जो नाम बोलेगी ना वही बच्चा बाहर आएगा और उसकी माँ के पास सीधा जाएगा। इतनी इन्होंने उन्हें ट्रेनिंग दे रखी है। देखिए मैं दिखाती हूँ आपको। देखिए इस बच्चे को उन्होंने बाहर ले लिया है, ये सीधा जाएगा अपनी माँ के पास। देखिए ये अपनी माँ को ढूंढ रहा है। देखिए देखिए ये वो गया अंदर। देखिए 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 ये अपनी माँ के पास चला गया है। और ये लोग ऐसे ही मिल्किंग करते हैं खुले में, पर इनकी शालीनता देखिए आप लोग। देखिए गाय क्राउड में खड़ी है, बिना खूंटे से टंगी है, फिर भी वो लोग मिल्किंग करेंगे इसकी। देखिए बच्चे को लेकर, देखिए देखिए वो बच्चे को बांध रही है, बच्चे को गाय के आगे आगे रखने के लिए। देखिए मेरे पास बिल्कुल एक गाय खड़ी है, फिर भी बहुत कितनी शांत है। देखो ये, अब मुझे थोड़ा थोड़ा डर नहीं लग रहा है। देखिए वो मिल्किंग कर रही हैं अभी। उनका मिल्किंग करने का स्टाइल अनोखा होता है। हमें तो थोड़ा सा बाजट भी चाहिए बैठने के लिए, पर उन्हें कुछ नहीं चाहिए। उनका बैठने का अंदाज देखिए आप, और बाल्टी को दोनों घुटनों में दबाने का अंदाज देखिए आप, बहुत ही शानदार है। देखिए मैं जूम करके दिखाती हूँ आपको। देखिए ये वाला, देखिए ये बहुत ही शानदार है। देखिए ये जब भी गाय हिलती है ना तो वो नाम से उसे कंट्रोल करती है, वो नाम से उसे बुलाती है तो वो शांत हो जाती है इस तरह से। देखिए इस और वो दूसरा बच्चा निकाल रहे हैं, क्योंकि सभी बहनें मिलकर मिल्किंग करती है। देखिए ये दूसरा बच्चा निकाल रही है अभी, यहाँ से निकालेंगी। और उन्होंने ले लिए एक और बाल्टी। और देखिए ये बच्चे ने अपनी माँ को ढूंढ लिया है। अभी इसे मेरे कैमरे से क्या चाहिए पता नहीं। देखिए ये यहाँ पर इसकी मिल्किंग स्टार्ट हो गई है। देखिए
पकड़ ला पकड़।
देखिए बच्चों को कैसे दूर करते हैं ये लोग। देखिए देखिए बच्चों को उन्होंने हटा लिया है, अब वो करेंगी मिल्किंग। देखिए उन्होंने भी बाल्टी को अपने घुटनों में दबाए हुए हैं। देखिए देखिए अब हम चलते हैं बाड़े के बाहर और वहाँ से ये नज़ारा एंजॉय करेंगे। देखिए गाइस, उन्होंने बच्चे को कैसे पकड़ के रखा है। देखिए बच्चे को खूंटे से बांधने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है। और देखिए एक मिल्किंग कर रही है और इसकी एक बहन बच्चे को ऐसे पकड़ देते, बच्चा पूरी कंट्रोल में रहता है उसकी। देखिए देखिए बच्चे कितनी छोटी है फिर भी उसे इजीली कंट्रोल कर रही है। ये उनका ट्रिक होता है खुद का। देखिए मैं दिखाती हूँ कैसे उसने बच्चों को पकड़ के रखा है। देखिए ये मुंह से फांसा दे रखा है, इसीलिए बच्चा कहीं हिलेगा भी नहीं। ये लोग ऐसा इसलिए करते हैं, गाय को आगे बच्चा चाहिए और बाद में थोड़ा सा दूध भी पिलाना होता है, तो इसे बार बार बाहर अंदर बाहर अंदर बाहर नहीं करना पड़ता है। इसी वजह से ये लोग ऐसा करके बच्चों को कंट्रोल करते हैं और उनकी मिल्किंग ख़त्म होने तक गाय के आगे भी रखते हैं। और इनकी गाय देखो बिना बाट के खड़ी है बच्चों के ऊपर, और ना ही उन्होंने इसे बांधा है कहीं से। शानदार। मेरा भी मन कर रहा है थोड़ा थोड़ा दूध निकालूं, पर डर लग रहा है अभी मुझे। बस मापे दी आओ, दो हाथे ले लूं।
आओ
हाँ बे ले लो।
आओ बे आते दीजिए।
हाँ, आ तो मनस भाड़े ल्यो पाटली नहीं जो पाटली
हाँ समझ बाड़ी बाहर जो पाटले से पगेरा पर मेली नहीं और करी तो विकास का मेली आपने।
चाची। हाँ ओके। देखिए मैं ये वाली गाय की मिल्किंग कर रही हूँ अभी।
हमें जाने वाला राम आज का मेरा फलवाना पूरा नहीं हुआ।
इनको गाय को धारे देने की आदत होती है, इसीलिए मैंने पहले गाय को धार दी है दूध वाली। બધું દોઈ લ્યું કે બધું દોઈ લ્યું?
આ ટોકડી જોર કરી રહી
ટોકડી આટું, ટોકડી આટું રાખું દૂધ કે નહીં રાખું?
ટોકડી
એક જ રાખું. ફૂટે વાળો કે આગે વાળો?
આગે વાળો, આગે વાળો તો પાછો વાળો તો તલમ ખાવા દે રાખી દે એક હાથ મારે. બાબા આગે બે
पहले बाड़े में हम जा चुके थे, अब आ गए हैं हम दूसरे वाले बाड़े में।
बराबर।
वहाँ मिलते हैं नारायण भाई से और करते हैं उनसे कुछ बातचीत।
हाँ
नारायण भाई जो कि हिंदी नहीं जानते हैं, वो गुजराती जानते हैं, तो हम उनसे गुजराती ही बोलते हैं।
बराबर। हाँ हाँ।
नारायण भाई, તમારે પાસ કેટલી ગાય હોય?
મારે 40
40 ગાય. કતરી દૂધણી है આપણી?
દૂધની 10-12।
તો બધાનું દૂધ ડેરીમાં જ જાય?
બસ બાકી. આ બધાનું દૂધ ડેરીમાં.
હા હા. ને તમે આમ મૂળ વતની ક્યાં ના?
મૂળ વતની દોતા તાલુકા પીપોદરા.
પીપોદરા. આમ તો રબારી સમાજ જ ને?
રબારી સમાજ, રબારી.
રબારી સમાજ હે. તો કેટલા વર્ષ થયા તમે આ ગાયોનું ને બધું રખવાડી કરો?
આ કેટલા વર્ષ થયા? મને 20 થી 30 સાલ થઈ.
એટલે આમ તમારા બાપ દાદા આજ કામ કરતા?
આ જ કામ કરતા હતા બાપ દાદા.
હા. ને અમારા આજ ગામમાં આવતા તમને કેટલા વર્ષ થયા?
આ લગભગ 20 સાલ થવા આવી.
હા, એટલે મને ખબર હે કે મારા લગ્ન થયા ને ત્યાંથી તમે આવો જ રહ્યા.
હા હા, અહીંયા જ છીએ અમે.
એટલે પણ મેં કીધું પૂછી જોઉં કે તમને અહીંયા 20 વર્ષ થઈ ગયા ને?
બરોબર. હા, થઈ ગયા, થઈ ગયા.
દર સાલ આ ગામમાંથી જ જવાનું ને આ જ ગામમાં પાછું આવવાનું.
હા, આવવાનું.
અચ્છા, તો તમને દર સાલ આ બધી ગાયો માટે આ કેટલા મહિના તમે આ ગામમાં રહો?
આમ ગામમાં અમે લગભગ 8 8 8 9 મહિના ખરા.
8-9 મહિના સળંગ.
હા, જવાનું.
વરસાદ આવે એટલે પછી જવાનું. એટલે વરસાદ આવે તો પછી ત્યાં ચારો મળી જાય એટલા માટે જવાનું?
હા, એટલા માટે જવાનું.
અચ્છા, અને પછી વરસાદ પછી તમે જ્યારે અહીંયા આવો ત્યારે ત્યાં ચારો નથી મળતો?
નથી મળતો, પાણી ઓછું છે, એ તકલીફથી અમે પછી અહીંયા
અચ્છા, પાણી ઓછું છે ત્યાં? અચ્છા, એટલે આ ગાયોનું તમને અહીંયાથી ચારો મળી જાય.
આવી. મળે.
ને દર સાલ લગભગ ગાયો બધું તમારી ગૌચરમાં ફરતી હોય, અમારા બધાના ખેતર હોય કે ગમે તે બટાકા હોય કે દિવેલ હોય, તો તમારી દર સાલ કેટલી ગાયોનું નુકસાન થાય?
હા હા, ગમે તે હોય, નુકસાન તો થઈ જ જતું હશે, 4-5 તો ખરી નુકસાન તો થઈ જાય, ભલે બટાકા દિવેલા બધું.
4-5 ગાયો મરી જાય એમ ને? દિવેલા, બટાકા કોઈ બી રીતે.
હા, બધું બધું
એવી જ રીતે મારી આશા 2 ગાયો મરી ગઈ, 2 દિવેલા ખાઈને 2 ગાય મારી પણ મરી ગઈ, એટલા માટે હું તમને પૂછું.
બરોબર બરોબર. હા હા, મરી ગઈ તો 3 મારી ગઈ, 3 અમારી ગઈ, 2 તમારી પોસ દંગ તો ગયા આ સાલે.
ત્રણ ત્રણ તમારે. હા, પાંચ નંગ ગયા.
હા,
ને પેલા બાડામાં કહેતા હતા એકાદું કે એમને
તે એ ભાઈના ને બધા થઈને આપણે પોસ નંગ ગયા આપણા કંપાના.
આપણા બોસ નંગ ગયા એમ ને? હા હા.
હા હા,
તો તમને દર સાલ એટલું નુકસાન વેઠવું પડે એમ ને?
એટલું તો હોય હોય જ
ને તમારી પાસે અત્યાર સુધી પેલો ખાગડ નતો ને?
નતો.
હા, ખાગડ હવે જ આવી. હે હા, મેં 2-3 દિવસ ત્યાં જ ભાળ્યો.
હવે આવ્યો.
મેં તો ખાગડ, મેં તો હવે લાયા લાગેરા.
હા હા હા, હવે લાયા હતા.
તો મેં તો આ જાતિ કઈ કહેવાય આ ગાય?
આ સિરોઈ કહેવાય, આ ઓલો કોકરોલી કહેવાય, કોકરોલી કહેવાય.
સિરોહી હે? પેલો કોકરોલી.
એ હમણાં આ સાલ લાયા, હમણાં અઠવાડિયું 10 દન થયા.
ક્યાંથી લાયા?
આ લાયા શબરવાલથી.
સાબડવાલથી.
હા,
અચ્છા, ત્યાંથી લાયા એમ ને? તો પછી એને કિંમત શું પડી એ હંટની?
એની કિંમત તો પડી ને ભાભી 15-16 હજારમાં પડે.
15-16 હજારમાં.
હો
ના, હંડ સારો એ, ક્વોલિટી સારી હે હાંડની, પ્યોર કાંકરેજ હોય સાંઢ એવી હે ને, સરસ એ જાતિ.
ના વસ્તુ. હા, હારી હારી. હા હા, ના પ્યોર કોંગ્રેજી લે, એમાં કોઈ ભૂલ નહીં.
અને તમારા બધા બચ્ચા બહુ તંદુરસ્ત, એટલે તમે દૂધે ઘણું પીવડાવતા એવું લાગે.
હા, આ દૂધ તો પીવે જ છે ભાભી, પાકથીમાં દોઈ રહ્યા ને ધાઈ રહ્યા એવું બધું છે.
હા હા, સાચી વાત હે. એટલે તમે રાત્રે દૂધ ના ભરાવો?
ના, ભરાવીએ થોડું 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 વહેલું નહીં બધું.
હા હા હા. એટલે રાત્રે પછી ઘર ઉપર એ ખાવા માટે રાખવાનું.
હા, ખાવાય આપણે લીટર 2 લીટર ખપે એ રાખવું પડે.
અચ્છા. હા, ને તમે છાશ ક્યારે બનાવો?
મધનું પછી ડેરીમાં. સાસ તો ખાવા પૂરતી જ બનાવીએ, લીટર જેવું મેળવી.
એમ તો પછી પેલા હાથેથી જ વલોડે બને.
હા, હાથોથી અલ્યા પછી આપણે કોઈ માતાજીનો દિવસ આવે એ દાડે પછી બધું રે એ દાડે.
હા, કોઈ તિથિ આવે બારસ તેરસ કે તમે જે પાડતે એ દિવસ બધું રાખવાનું ઘરે બધું.
હા હા, બારસ તેરસ આવે એ રાખે એ પાડે એ બધું જ આપણે 10-15 લીટર મેળવી લે, બીજું પછી બચીએ ધાવી જાય. હા, બધું જ કાઢીને પછી આપણે વળા કોઈ ના કરીએ.
હા, એટલે આપણે વળાખું ક્યાં કરવાનું, વાત સાચી.
હા, નથી નથી.
એ બધી આપણે પછી ક્યાં વેરવાનું દૂધ. એટલે તમારા બચ્ચાને બધું બહુ સરસ છે, તમારી ગાયો બહુ સરસ છે. તમે આટલા વર્ષથી આ ગામમાં આવો ને તો અમને આનંદ છે કે અમને આટલું સરસ ખાતર મળે ચોખ્ખું.
હા, આવે છે બરોબર. હા હા, તો અમોની આનંદ હે, બરોબર હે.
અને તમારી સાથે વાત કરીને બહુ મજા આવી. હવે હું તમારી ગાયોની જે તમારી દીકરીઓ એને દૂધ દોવે ને એના વિડીયો હું થોડા શૂટ કરી લઉં.
હા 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 હા, લ્યો લ્યો લ્યો, હા લ્યો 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 હો.
હા, તમારી સાથે વાત કરીને મજા આવી ગઈ.
હા, ભલે ભલે ભલે,
હે, देखिए मैं आपको इनका गौ परिवार दिखाती हूँ, बहुत ही शानदार है। मैं आ गई हूँ बाड़े में, थोड़ा डरते डरते, पर अब डर नहीं लग रहा है।
બરોબર બરોબર.
<laughs> अभी बहुत ही शानदार इनका गौवंश है। ये इनके सींग दिखावे के बड़े होते हैं, बाकी ये बहुत ही शांत स्वभाव की होती है, बहुत ही शालीन होती है, इनसे आपको कोई दिक्कत नहीं है।
હા હા,
देखिए मैं देख रहा हूँ यहाँ पे थोड़ी सी मिल्किंग भी चल रही है गायों की। देखिए ये सब गायों की मिल्किंग खुले में ही होती है। देखिए ये एक गाय को न्याड़ा लगाती है और एक गाय को बच्चे को कंट्रोल करते हैं इस तरह से। देखो बच्चे को गले से बांधकर मुंह में मोरी पहना देते हैं, इसलिए बच्चा कंट्रोल में आ जाता है उनके। देखिए ये,
એમાં બે ઘરે હમણે તો લારે.
और इनको बच्चे का बुलाने का तरीका और गाय के हर एक गाय के नाम रखे हुए हैं। वो गायों को नाम से बुलाते हैं और बच्चों को भी नाम से ही बुलाते हैं। जिस बच्चों को उनकी माँ के नाम से बुलाते हैं ना, वो बच्चे आ जाते हैं बाहर।
हाँ, आ जाती है, बराबर है તમારી વાત.
हाँ, देखिए बच्चा उसके पूरे कंट्रोल में है अभी, और गाय के पास से वो हिलेगा भी नहीं और गाय भी वहीं पर खड़ी रहेगी। और मैं अभी बाड़े में हूँ, फिर भी मुझसे उससे कोई दिक्कत नहीं है, ज़रा भी वो मुझसे कंफ्यूज नहीं है। देखिए ये उनका दूध निकलने का स्टाइल थोड़ा अनोखा होता है, हम लोगों से अलग होता है। हम लोग वो बाजट पर बैठकर निकालते हैं, वो लोग उनका बैठने का स्टाइल भी अलग होता है।
હમ.
देखिए उनका पहनावा भी काफ़ी अलग होता है हमसे। देखिए मैं नारायण भाई का दिखा दी, ये इनका ट्रेडिशनल पहनावा होता है। सर पे वो फाड़िया बांधते हैं और ये इसको क्या बोलते हैं ना, केड़िया बोलते हैं ना, हाँ केड़िया बोलते हैं, वो केड़िया पहनते हैं।
हाँ, केडिया केडिया।
कोई कोई कभी कभार शादी में जाते हो तो लाल रंग का लाल पागड़ी पहनते हैं, वो मैंने देखा है।
हाँ, लाल पागड़ी, लाल पागड़ी, लाल पागड़ी।
ये 2 थन अपने बच्चे के लिए छोड़ेंगे और 2 थनों का दूध निकालेंगे। हम नारायण भाई से पूछते हैं, नारायण भाई आपकी गायों में ज़्यादा से ज़्यादा कितना दूध निकलता है एक गाय में?
3 लीटर, ज्यादा से ज्यादा 3।
बच्चे को पिलाने के बाद के बच्चे को पिला तो 6 लीटर दूध होता है ना।
हाँ, बच्चा पीनाले के बाद में। हाँ तो होती।
6 लीटर बहुत ही बढ़िया दूध होता है, बिना कुछ खाए गौचर में घूम के ही दूध वो दिक्कत बहुत ही अच्छा है।
हाँ,
और તમારા દૂધની એવરેજ ફેટ કેટલું આવે એમ?
એવરેજ ફેટ 4 થી 4.5.
4 થી 4.5 ફેટ આવે તમારા દૂધનો, તો એ બહુ સરસ કહેવાય.
હા, ગાયનો ગાયનો ગાયનો.
એટલો ફેટ તો મારી ગાયના દૂધનો પણ નથી.
તે આ તો આપણે દેશી ગાય કહેવાય, એનો ફેટ આવે.
હા, સાચી વાત છે.
હા હા
આખો દિવસ ને વગડામાં જેતે જેતે વનસ્પતિઓ ખાધેલી હોય એટલે દૂધની ક્વોલિટી સારી હોય.
હા, વનસ્પતિઓ ખાય.
બરાબર છે. ના, બહુ જ સરસ છે. તમને મળીને ખૂબ જ આનંદ થયો. देखिए तो फ्रेंड्स, कैसा लगा मेरा आज का ये व्लॉग? मेरे वीडियो को पूरा देखने के लिए thank you. Channel को सब्सक्राइब कीजिए, ऐसे ही नए नए वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल पर बने रहिए और मेरे चैनल के वीडियोस देखते रहिए। Thank you, bye bye.